नमस्कार दोस्तों, मन में चलने वाले लगातार विचार हमें दिन भर परेशान किए रहते हैं और ऐसे टाइम पर हमें ज़्यादा परेशानी होती है जब हम कुछ ना कर रहे हों, जैसे कि सोते समय। सोने का समय ऐसा टाइम है जब आप एकदम आराम से लेटे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। इस समय पर सबसे ज़्यादा विचार आपके मन में आते हैं और अगर ये विचार नेगेटिव हैं तो आपको नींद आने में बहुत परेशानी होती है। पूरी रात करवटें बदलते हुए निकल जाती है। ऐसे अनचाहे विचारों को रोकने के लिए एक बहुत छोटा सा मेडिटेशन आप लेटे लेटे कर सकते हैं। ये छोटा सा मेडिटेशन एक सेकंड में आपको विचारों से छुटकारा दिला देगा और आप चैन की नींद सो पाएंगे। बहुत सिंपल है, आराम से लेटकर आंखें बंद कर लेंगे। एक लंबा गहरा सांस लेंगे और पूरा सांस बाहर छोड़ दें। अब आंखें बंद रखते हुए अपने पूरे कमरे को ऑब्जर्व करें। देखें अपने मन की आंखों से अपने आसपास की चीज़ों को। आपके कमरे में जो कुछ भी है उसे देखें। कमरे की छत, दीवारें, फर्श, जो भी फर्नीचर है, खिड़की, दरवाज़ा, पंखा, लाइट, एसी, जो कुछ भी उस कमरे में है, कमरे में कौन से कर्टन्स लगे हैं, पर्दों का रंग कैसा है, देखते रहें। अब ध्यान अपने बेडरूम से बाहर ले जाएं। बाहर जो भी आवाज़ें सुनाई दे रही हैं उन आवाज़ों की तरफ ध्यान लगाएं। सुने, क्या किसी व्हीकल की आवाज़ आ रही है, लोगों के बोलने की आवाज़, पक्षियों की आवाज़, किसी के चलने की आवाज़, गाड़ी के हॉर्न, किसी भी तरह की आवाज़ जो आप सुन पा रहे हैं। अगर और भी कोई आवाज़ें सुनाई दे रही हैं तो उन्हें सुनते रहें। एक आवाज़ से दूसरी आवाज़ तक अपना ध्यान ले जाएं। फिर से अपना ध्यान कमरे के अंदर ले आएं और अपनी सांसों पर ध्यान लगाएं। एक लंबा गहरा सांस लें एंड ब्रीद आउट।
रिलैक्स। आप पाएंगे कि इस छोटे से मेडिटेशन को करने के बाद आपके मन के विचार पूरी तरह से समाप्त हो गए हैं। ये हमारे मन की टेंडेंसी होती है कि जब हम ध्यान को बाहर ले जाते हैं उतना ही हमारा ध्यान अंदर की तरफ आता है। हम अपने आप से जुड़ पाते हैं। जो अलग-अलग विचार हमारे मन में चल रहे होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं और ऐसा होने से आप बहुत आराम से चैन की नींद सो पाते हैं। तो सोने से ठीक पहले ये छोटा सा मेडिटेशन करके देखें और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। अपना ख्याल रखें। नमस्कार।